C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-6, Tribhuj aur uske Gun. पृष्ठ 134। 6.6। दो Vishesh Tribhuj, समबाहु तथा समद्विबाहु। एक त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाओं की माप समान हो, Sambahu Tribhuj कहलाता है। एक Sambahu Tribhuj ABC आकृति 6.19 बनाइए। इसका प्रतिरूप यानी इसी माप का एक और Sambahu Tribhuj कागज से काटें। पहले त्रिभुज को स्थिर रखते हुए इस पर दूसरा त्रिभुज इसे ढकते हुए रखें। पृष्ठ 135। दूसरा त्रिभुज पहले को पूरी तरह ढक लेता है। दूसरे त्रिभुज को पहले त्रिभुज पर किसी भी तरह घुमा कर रखें, वे दोनों त्रिभुज फिर भी एक दूसरे को ढक लेते हैं। क्या आप देख पाते हैं कि यदि त्रिभुज की तीनों भुजाएं समान माप की हैं, तब तीनों कोण भी समान माप के ही होते हैं? हम निष्कर्ष निकालते हैं कि Sambahu Tribhuj में एक, तीनों भुजाएं समान माप की होती हैं, दो, प्रत्येक कोण की माप 60 डिग्री होती है। आकृति 6.19। यहाँ दो त्रिभुज दिए गए हैं। एक, त्रिभुज ABC में भुजाएं AB, BC और AC का समान माप है। दो, त्रिभुज ABC में भुजाएं AB, BC और AC का समान माप है और तीनों कोण 60 डिग्री हैं। एक त्रिभुज जिसकी दो भुजाओं की माप समान हो, एक Samdwibahu Tribhuj कहलाता है। आकृति 6.20। एक, त्रिभुज XYZ में भुजाएं XY और XZ का समान माप है। दो, त्रिभुज XYZ को XM का रेखाखंड दो समान भागों में बांटता है। कागज के टुकड़े से एक Samdwibahu Tribhuj XYZ काटिए जिसमें भुजा XY बराबर भुजा XZ हो। आकृति 6.20। इसे इस प्रकार मोड़िए जिससे शीर्ष Z शीर्ष Y पर आच्छादित हो। अब शीर्ष X से गुजरने वाली रेखा XM इस त्रिभुज का सममित अक्ष है, जिसके बारे में आप अध्याय 14 में पढ़ेंगे।
आप देखते हैं कि कोण y और कोण z एक दूसरे को पूर्णतया ढक लेते हैं। XY और XZ Tribhuj की समभुजाएं कहलाती हैं। YZ आधार कहलाता है। कोण y तथा कोण z आधार कोण कहलाते हैं जो परस्पर समान होते हैं। इस प्रकार हम निष्कर्ष निकालते हैं कि Samdwibahu Tribhuj में एक, दो भुजाएं बराबर लंबाई की होती हैं, दो समान भुजाओं के सामने का कोण समान होता है। प्रयास कीजिए। एक, प्रत्येक आकृति में कोण x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ नौ अलग-अलग Tribhuj दिए गए हैं जिनमें एक कोण का माप दर्शाया गया है। पृष्ठ 136। दो, प्रत्येक आकृति में कोण x तथा y का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ तीन अलग-अलग Tribhuj दिए गए हैं जिनमें एक कोण का मान दर्शाया गया है। छह दशमलव सात। एक Tribhuj की दो भुजाओं की मापों का योग। एक, अपने खेल के मैदान में तीन बिंदु ए, बी तथा सी अंकित कीजिए जो एक ही रेखा में न हों। चूना पाउडर लेकर ए बी, बी सी तथा ए सी पथ निर्धारित कीजिए। आकृति छह दशमलव दो एक। यहाँ एक Tribhuj ए बी सी दर्शाया गया है। अपने किसी मित्र से कहिए कि वह निर्धारित पथों का उपयोग कर किसी प्रकार ए से प्रारंभ कर सी तक पहुंचे। उदाहरण के लिए वह पहले पथ ए बी पर और फिर पथ बी सी पर चलकर सी पर पहुंचे अथवा पथ ए सी पर चलकर सीधे सी पर पहुंच जाए। स्वाभाविक है कि वह सीधा पथ ए सी पसंद करेगी। अगर वह कोई अन्य पथ जैसे ए बी फिर बी सी लेगी तब उसे अधिक दूरी चलनी पड़ेगी। दूसरे शब्दों में ए बी जमा बी सी ए सी से ज्यादा है। एक। इसी प्रकार यदि वह बी से प्रारंभ कर ए पर पहुंचना चाहती है तब वह पहले पथ बी सी और फिर पथ सी ए नहीं लेगी, बल्कि वह पथ बी ए लेकर सीधा बी से ए पर पहुंचेगी। यह इसलिए कि बी सी जमा सी ए ए बी से ज्यादा है। दो, इसी प्रकार तर्क करने पर हम देखते हैं कि सी ए जमा ए बी बी सी से ज्यादा है। तीन। इससे पता चलता है कि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से बड़ा होता है। दो। अलग-अलग मापों वाली पंद्रह छोटी तीलियां या पट्टियां लीजिए। उनकी मापें मान लीजिए छह सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, नौ सेंटीमीटर इत्यादि बीस सेंटीमीटर हैं। इनमें से कोई तीन तीलियां लेकर त्रिभुज बनाने का प्रयत्न कीजिए। तीन तीन तीलियों के विभिन्न समूह लेकर इस प्रक्रिया को दोहराइए। पृष्ठ एक सौ सैंतीस। मान लीजिए पहले आप दो तीलियां 6 सेंटीमीटर व 12 सेंटीमीटर लंबी लेते हैं। तीसरी तीली 12 घटा 6 बराबर 6 सेंटीमीटर से अधिक लंबी, लेकिन 12 जमा 6 बराबर 18 सेंटीमीटर से कम लंबी लेनी होगी। यह सब करके देखिए और पता लगाइए कि ऐसा क्यों आवश्यक है। एक त्रिभुज बनाने के लिए आपको तीन तीलियां इस प्रकार चुननी होंगी जिससे कि उनमें कोई दो तीलियों की लंबाइयों का योग तीसरी तीली की लंबाई से अधिक हो। इस प्रक्रिया से यह भी पता चलता है कि एक त्रिभुज की दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से अधिक होता है। तीन। अपनी अभ्यास पुस्तिका में कोई तीन त्रिभुज जैसे त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज पी क्यू आर तथा त्रिभुज एक्स वाई जेड बनाइए। आकृति छह दशमलव दो दो। आकृति छह दशमलव दो दो। यहाँ तीन प्रकार के त्रिभुज दिए गए हैं। एक त्रिभुज ए बी सी, दो त्रिभुज पी क्यू आर, तीन त्रिभुज एक्स वाई जेड। अपने पैमाने यानी रूलर की सहायता से इन त्रिभुजों की भुजाओं को माप कर एक तालिका के रूप में निम्न प्रकार से लिखिए। त्रिभुज का नाम, भुजाओं की माप, क्या यह सही है? Tribhuj A B C, A B dash B C dash C A dash. A B घटा बी सी सी ए से छोटा है, हाँ नहीं। डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। बी सी घटा सी ए ए बी से छोटा है, हाँ नहीं। डैश जमा डैश डैश से बड़ा है।
सी ए घटा ए बी बी सी से छोटा है, हाँ नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। Tribhuj P Q R, P Q dash Q R dash R P dash. P Q घटा क्यू आर आर पी से छोटा है, हाँ या नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। क्यू आर घटा आर पी पी क्यू से छोटा है, हाँ या नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। आर पी घटा पी क्यू क्यू आर से छोटा है, हाँ या नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। Tribhuj X Y Z, X Y dash Y Z dash Z X dash. X Y घटा वाई जेड जेड एक्स से छोटा है, हाँ या नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। वाई जेड घटा जेड एक्स एक्स वाई से छोटा है, हाँ या नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। जेड एक्स घटा एक्स वाई वाई जेड से छोटा है, हाँ या नहीं? डैश जमा डैश डैश से बड़ा है। पृष्ठ 138। इस प्रक्रिया से हमारे पिछले अनुमान की भी पुष्टि होती है। अतः हम निष्कर्ष निकालते हैं कि एक त्रिभुज की कोई दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से अधिक होती है। साथ ही हमें यह भी पता चलता है कि एक त्रिभुज की किसी दो भुजाओं का अंतर तीसरी भुजा की माप से कम होता है। उदाहरण तीन, क्या कोई ऐसा त्रिभुज संभव है जिसकी भुजाओं की मापें 10.2 सेंटीमीटर, 5.8 सेंटीमीटर तथा 4.5 सेंटीमीटर हों? हल, मान लीजिए ऐसा त्रिभुज संभव है, तब इस त्रिभुज की कोई भी दो भुजाओं की लंबाइयों का योग तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक होगा। आइए जांच करके देखें। क्या 4.5 जमा 5.8 10.2 से बड़ा है? सही है। क्या 5.8 जमा 10.2 4.5 से बड़ा है? सही है। क्या 10.2 जमा 4.5 5.8 से बड़ा है? सही है। अतः इन भुजाओं वाला त्रिभुज संभव है।
उदाहरण चार। एक त्रिभुज की दो भुजाओं की माप 6 सेंटीमीटर तथा 8 सेंटीमीटर है। इसकी तीसरी भुजा की माप किन दो संख्याओं के बीच होगी? हल। हम जानते हैं कि त्रिभुज की कोई दो भुजाओं का योग तीसरी से अधिक होता है, अतः तीसरी भुजा दी हुई दो भुजाओं के योग से कम होनी चाहिए, अर्थात तीसरी भुजा आठ जमा छह बराबर चौदह सेंटीमीटर से कम होगी। यह तीसरी भुजा दी हुई दोनों भुजाओं के अंतर से अधिक होनी चाहिए, अर्थात तीसरी भुजा आठ घटा छह बराबर दो सेंटीमीटर से अधिक होगी। तीसरी भुजा की माप दो सेंटीमीटर से अधिक तथा चौदह सेंटीमीटर से कम होनी चाहिए। प्रश्नावली छह दशमलव चार। एक, निम्न दी गई भुजाओं की मापों से क्या कोई त्रिभुज संभव है? एक, दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। दो, तीन सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर। तीन, छह सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर। दो, त्रिभुज पी क्यू आर के अभ्यंतर में कोई बिंदु ओ लीजिए। क्या यह सही है कि एक, ओ पी जमा ओ क्यू पी क्यू से बड़ा है? दो, ओ क्यू जमा ओ आर क्यू आर से बड़ा है? तीन, ओ आर जमा ओ पी आर पी से बड़ा है? यहाँ एक त्रिभुज पी क्यू आर दिया गया है जिसके अभ्यंतर में बिंदु ओ दिया गया है। तीन, त्रिभुज ए बी सी की एक Madhayika ए एम है। बताइए कि क्या ए बी जमा बी सी जमा सी ए दो ए एम से बड़ा है? संकेत, त्रिभुज ए बी एम तथा त्रिभुज ए एम सी की भुजाओं पर विचार कीजिए। यहाँ एक त्रिभुज ए बी सी दिया गया है जिसमें ए एम बी सी को दो समान भागों में बांटता है। पृष्ठ एक सौ उनतालीस। चार, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। क्या ए बी जमा बी सी जमा सी डी जमा डी ए ए सी जमा बी डी से बड़ा है? यहाँ एक चतुर्भुज ए बी सी डी दिया गया है। पाँच, ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। क्या ए बी जमा बी सी जमा सी डी जमा डी ए दो कोष्ठकों में ए सी जमा बी डी से छोटा है?
छह। एक Tribhuj की दो भुजाओं की माप 12 सेंटीमीटर तथा 15 सेंटीमीटर है। इसकी तीसरी भुजा की माप किन दो मापों के बीच होनी चाहिए? सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, किसी Tribhuj में क्या उसके कोई दो कोणों का योग तीसरे कोण से सदैव अधिक होता है? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।